आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि जो पीएच है ब्लड स्ट्रीम का, it is maintained by a proper balance of H2CO3 and NaHCO3 concentration. एक ब्लड स्ट्रीम का जो पीएच है उसको मेंटेन किया जाता है प्रॉपर बैलेंस से H2CO3 और NaHCO3 की concentration से। अब यहाँ बोला है कि what volume of 5 molar concentration NaHCO3 solution should be mixed. कितना वॉल्यूम हम 5 मोलर concentration NaHCO3 का सोल्यूशन का मिक्स करें with 10 ml sample of blood which is 2 molar in H2CO3 in order to maintain a pH of 7.4 और आपको यहाँ पे Ka की वैल्यू गिवन है। तो देखो हमसे क्या बोला गया है, यहाँ पे आपको बोल रहा है इस तरीके से कि हमारे पास क्या है, यहाँ पे आपके पास एक सोल्यूशन है, ठीक है, आपके पास यहाँ पे क्या है, एक सोल्यूशन है। तो इसमें हमें बोला गया है कि देखो यहाँ पे हमें कहा है कि जो कितना वॉल्यूम हम किसका NaHCO3 का इसमें मिक्स करें, ये 5 मोलर है, ठीक है, मिक्स किसके साथ करना है आपको, 10 एम एल सैंपल किसका, ब्लड का, ठीक है, 10 एम एल हमें सैंपल ब्लड का दिया हुआ है जो आपका H2CO3 उसमें उसकी 2 मोलर concentration है, ठीक है, और यहाँ पे हमें पीएच गिवन है। देखो आपको गिवन क्या क्या है, पीएच, तो पीएच आपको कितना गिवन है, 7.4। यहाँ पे आपको Ka गिवन है, Ka कितना गिवन है आपको यहाँ पे 4.0 इंटू में 10 की पावर आपका माइनस सेवन, ठीक है। और आपको यहाँ पे क्या कहा गया है कि आपको यहाँ पे वॉल्यूम निकालना है, ठीक है, किसका वॉल्यूम निकालना है आपको, NaHCO3 का वॉल्यूम आपको यहाँ पे निकालना है, ठीक है। NaHCO3 का वॉल्यूम आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है कि इसका जो वॉल्यूम आएगा वो हमारा क्या आएगा, कि कितना हम डिसॉल्व करें। तो देखो अब इस, इसमें जो आपका ये गिवन है, अब अगर मैं यहाँ पे concentration निकालूं, ठीक है, किसकी concentration निकालूं, अगर मैं H2CO3 की concentration निकालूं तो देखो मेरा क्या आ जाएगा, ठीक है, कैसे देखो, लेट सपोज हम कंसिडर करते हैं कि इस NaHCO3 हमने वी एम एल लिया, कितना एम एल लिया, वी एम एल, और 10 एम एल आपका यहाँ पे क्या है, 10 एम एल आपका ब्लड वाला जो है ही सैंपल, ठीक है, 10 एम एल इसका है, तो यानी कि H2CO3 वाले के लिए आपके 10 एम एल वॉल्यूम है क्योंकि उसी में हमारा H2CO3 प्रेजेंट है, और आपका ये 5 मोलर है और इसका सपोज हमने वी एम एल मिलाया, तो H2CO3 की अब concentration इस सॉल्यूशन में क्या हो जाएगी, देखो concentration हम कैसे लिखते हैं, नंबर ऑफ मोल्स अपॉन में वॉल्यूम, तो इसके नंबर ऑफ मोल्स आप कैसे निकालोगे, देखो यहाँ पे मुझे क्या गिवन है, मोलैरिटी, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स अपॉन में वॉल्यूम होती है, तो मुझे कितना बोला गया है, इसका 2 मोलर है, तो 2 मोलर हो गया is equal to number of volume कितनी है आपको 10 एम एल गिवन है, ठीक है? तो इसके नंबर ऑफ़ मोल्स कितने हो गए? N is equal to twenty हो गया। अब यहाँ पे एन तो आपका ट्वेंटी आ गया। टोटल वॉल्यूम कितनी है? टेन प्लस ये वाली वी, क्योंकि टोटल तो यही आएगी तो टेन प्लस आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे वी। ये आपकी H2CO3 की concentration आ गई। अब अगर मैं यहाँ पे concentration निकाल लूँ किसकी? NaHCO3 की तो NaHCO3 का भी सेम निकालेंगे फाइव मोलर गिवन है। यहाँ पे आपको कितना गिवन है? फाइव मोलर गिवन है। तो यहाँ पे हमने देखो फाइव मोलर गिवन है और वॉल्यूम कितना कंसिडर किया है इसका वी, तो फाइव वी हो जाएगा क्योंकि टेन की जगह वी है और total volume ten plus V. अब देखो यहाँ पे आपको इसी वी को कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो देखो हमारा एक फॉर्मूला होता है, ये हमारी pH is equal to P K A plus log salt by acid. यहाँ पे सॉल्ट का concentration आता है, यहाँ पे आपका एसिड का concentration आता है, ठीक है। तो पीएच आपको कितना गिवन है? 7.4। पी के ए क्या होता है? का लॉग के ए, तो माइनस का लॉग आपका के ए कितना है? फोर इंटू टेन की पावर आपका minus seven plus log salt कितना है यहाँ पे देखो। अब सॉल्ट का अगर मैं concentration लिखूं तो NaHCO3 मेरा सॉल्ट है और ये आपका एसिड है, ठीक है। तो सॉल्ट कितना है आपका यहाँ पे? फाइव वी अपॉन में टेन प्लस वी, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा? एसिड कितना है? ट्वेंटी अपॉन में आपका टेन प्लस वी, तो बेसिकली टेन प्लस वी हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे? Seven point four is equal to minus का लॉग, ये आपका क्या आ जाएगा? फोर इंटू टेन की पावर माइनस सेवन प्लस में लॉग फाइव वी अपॉन में ट्वेंटी, ठीक है। तो अब हम इसको क्या लिख सकते हैं? देखो आपको क्या निकालना है, लॉग फाइव वी हो गया, इसको हम क्या लिख सकते हैं? लॉग फाइव वी माइनस का log twenty is equal to seven point four, ये वाली चीज़ यहाँ आ जाएगी, प्लस का हो जाएगा, प्लस का लॉग फोर इंटू टेन की पावर आपका माइनस का सेवन, ठीक है। अब यहाँ से मैं क्या लिख सकती हूँ? Log five V is equal to seven point four plus ये आपका क्या हो जाएगा इस तरीके से लॉग फोर माइनस का सेवन लॉग टेन, ठीक है, क्योंकि ये माइनस सेवन आ जाएगा लॉग टेन, और ये आपका प्लस का लॉग क्या आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो? Log five V is equal to, देखो अब हम क्या करते हैं यहाँ पे वैल्यूज निकालते हैं, ठीक है। तो जो आपका यहाँ देखो क्या आएगा सेवन पॉइंट फोर प्लस यहाँ पे आपके ये आ गई zero point six zero two zero minus का सेवन हो जाएगा, क्योंकि हमारा क्या होता है यहाँ पे ये तो टेन का वैल्यू वन प्लस में आपका क्या हो जाएगा लॉग ट्वेंटी, ठीक है। तो देखो इसको हम और सिंप्लीफाई करें तो सेवन पॉइंट फोर ये चीज़ आपकी आ जाएगी माइनस का सिक्स पॉइंट थ्री नाइन प्लस का आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे लॉग ट्वेंटी, तो लॉग ट्वेंटी की वैल्यू क्या है one point three zero, one point three zero. तो अब हमें इसे क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसमें आप इसको ऐड करके यहाँ पे माइनस करो तो ये हमारा आएगा कुछ टू पॉइंट three one one zero three, ठीक है। ये आपकी क्या आ गई लॉग फाइव वी की वैल्यू, यहाँ से लॉग फाइव वी आ गया। अब हमें जब हम लॉग हटाते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे जब आप यहाँ पे लॉग हटाओगे तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे five V is equal to ten की पावर आपका क्या हो जाएगा two point three one one zero three, two point three one one zero three, ठीक है, थ्री वन वन जीरो थ्री। अब इसको जब सॉल्व करो तो यहाँ से आपका ये आएगा five V is equal to आपका ये आ जाएगा कुछ टू हंड्रेड, कुछ इस तरीके से टू जीरो, यहाँ पे फोर पॉइंट सिक्स हो गया। अब यहाँ से हम जो वी निकालेंगे वो आपका इसको डिवाइड कर दो, ठीक है, तो आपका two zero four point six divided by आपका फाइव, तो ये आपका कुछ वी आएगा नियर अबाउट forty point nine M L, ठीक है। यहाँ से हमने क्या कैलकुलेट कर लिया, अपना वॉल्यूम कैलकुलेट कर लिया। तो अगर हम अपने ऑप्शंस देखें तो देखो यहाँ पे आपको क्या गिवन है, हमारा आया कुछ फोर्टी पॉइंट नाइन, ठीक है, यानी कि ये तो थर्टी फाइव तो बहुत दूर है, कैंसिल, ट्वेंटी फाइव भी कैंसिल, थर्टी एट और फोर्टी है, ठीक है, तो फोर्टी पॉइंट नाइन को आप नियरली या तो फोर्टी वन या फोर्टी कंसिडर कर सकते हैं हम, ठीक है। तो यानी कि हमारा कौन सा आप ऑप्शन होगा, ऑप्शन वन, क्योंकि थर्टी एट कंसिडर नहीं करेंगे, नियर अबाउट यही है हमारा, तो ऑप्शन वन हमारा करेक्ट हो गया। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।